नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि bank Nifty कल 9 मार्च के दिन कहां पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट उससे पहले देखते हैं मार्केट ने आज कहां पे कामकाज किया, आज मार्केट में कैसा दिन रहा। दोस्तों, पहले तो मार्केट ने हमें गैप डाउन ओपनिंग दी तकरीबन 41,185 लेवल्स के आसपास। दोस्तों, इसके बाद इमीडिएटली मार्केट ने यहाँ पर अपने दिन का लो टुवर्ड 41,080 तक मार्केट ने लगाया। दोस्तों, इसी लेवल पर मार्केट ने एक बहुत ही बड़ी 300 पॉइंट की कैंडल खड़ी कर दी और अपना पूरा गैप फिल किया। अब दोस्तों, ये वो कैंडल है जहां पर हम आज मार्केट के अंदर ट्रैप भी हुए, because market में जब ग्लोबल सिनेरियो, जैसे मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था, इस तरीके से नेगेटिव चल रहे हो और उसके बाद आपका मार्केट गैप डाउन देता है और उसके बाद इमीडिएटली लो लगाने के बाद आपको 300 पॉइंट की, अगर 250 से 300 पॉइंट तक की कैंडल मार्केट में बन जाती है तो आप वहां से समझ सकते हो कि कितना मार्केट में यहाँ पर ट्रैप हुआ होगा। इसी लेवल से दोस्तों मार्केट ने फिर से रिजेक्शन ली, रिजेक्शन लेने के बाद एम पैटर्न बनाने की कोशिश की और उसके बाद फिर मार्केट यहाँ पर दोबारा तकरीबन 41,185 लेवल्स के आसपास यहाँ पर आया। दोस्तों, इसके बाद धीरे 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 मार्केट ऊपर ही जाता रहा। अब अगर आप नोटिस करोगे तो आपको ये पता लगेगा कि तकरीबन 2 बजे तक मार्केट ने अपने लिए एक रेंज यहाँ पर बना के रखी हुई थी। ये रेंज अगर आप यहाँ पर मार्केट में देखोगे तो आपको नजर आएगा ये तकरीबन 100-150 पॉइंट की ऐसी रेंज थी जिसमें मार्केट ने तकरीबन अपना इस दिन टाइम लगाया। 2 बजे मार्केट इसका ब्रेकआउट देती है ऊपर की तरफ और उसके बाद फिर हम वापस से यहाँ पर एक रेंज में आ जाते हैं। 3 बजे दोस्तों इस रेंज का डब्ल्यू पैटर्न बनाते हुए मार्केट ब्रेकआउट देती है और उसके बाद मार्केट में हमें क्लोजिंग मिलती है 41,577 लेवल के आसपास। अब बात करते हैं कि कल मार्केट कहाँ पर ओपन हो सकती है। तो इसके लिए एक बार ग्लोबल मार्केट्स को देखते हैं। तो ग्लोबली अगर हम बात करें तो डाउ जोन्स इस टाइम पर वीडियो बनाते समय तकरीबन माइनस एट्टी फाइव पॉइंट्स है। नैस्डैक की बात करें तो एनडीएक्स इस टाइम पर प्लस फिफ्टी सेवन है और अगर हम यहाँ पर बात करें एस एंड पी इंडेक्स की तो स्टैंडर्ड एंड पुअर इंडेक्स यहाँ पर तकरीबन प्लस फोर पॉइंट्स के साथ है। और अगर हम एस जी एक्स निफ्टी की बात करें तो एस जी एक्स निफ्टी भी यहाँ पर वीडियो बनाते समय तकरीबन प्लस फोर्टीन पॉइंट्स के साथ यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। तो ये सभी चीज़ें मार्केट के अंदर आपको एक फ्लैट ओपनिंग सजेस्ट कर रही है। मतलब मार्केट आपको इकतालीस हज़ार छः सौ के लेवल्स के आसपास ही, यहाँ पर forty one thousand six hundred levels के आसपास ही कहीं पे ओपनिंग दे सकता है। अब बात करते हैं कि अगर मार्केट यहाँ से ओपन होती है तो फिर हमें किस तरीके से यहाँ पर कामकाज करना है। दोस्तों आप ऊपर एक ये ग्रीन कलर की ट्रेंड लाइन देख रहे हो, ये ऊपर से आ रही है। दोस्तों ये डे लेवल पर मार्केट की एक रेसिस्टेंस लाइन है। जब आपको याद होगा चौदह फरवरी, चौदह दिसंबर से ये पर्टिकुलरली एक रेसिस्टेंस है जो 44 के से मार्केट में ऊपर से नीचे तरफ आ रही है। तो ये रेसिस्टेंस लाइन आती है forty one thousand one hundred, forty one thousand eight hundred levels के आसपास। तो अगर मार्केट यहाँ पर पॉजिटिव ओपन होती है और ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करती है तो हम पर्टिकुलरली मार्केट के अंदर एक ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए यहाँ तक के अपने टारगेट्स टूवर्ड 41,800 तक रख सकते हैं। मतलब 41,600 के ऊपर हम यहाँ पे कॉल की पोजीशन बनाना सोच सकते हैं और टारगेट्स हमारे ऊपर की तरफ फिर 41,700 एंड 41,800 तक के हो सकते हैं। अब मान लीजिए मार्केट पर्टिकुलरली इस ट्रेंड लाइन को कभी भी ब्रेक करती है, जब भी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करती है तो आपको याद रखना है कि पुट की पोजीशन, पुट की पोजीशन आप तब बनाओगे जब मार्केट आपको forty one thousand, इकतालीस हज़ार चार सौ इस लेवल के नीचे अगर जाती हुई आपको नजर आएगी तो ही हम यहाँ पे एक पुट की पोजीशन में बैठेंगे, नहीं तो हम फिर कॉल की साइड में ज़्यादा प्रेफरेंस रखेंगे। टारगेट्स नीचे की तरफ आपके पास forty one thousand two hundred and eighty and forty one thousand two hundred twenty five तक के हो सकते हैं अगर मार्केट 41,400 को ब्रीच करने की कोशिश करती है तो। याद रखिएगा कल मार्केट के अंदर एक्सपायरी है वीकली, तो थोड़ा सेफली ट्रेड करें और कोशिश करें नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी में ट्रेड करने के लिए। तो वीडियो अगर पसंद आई होगी तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। लाइव स्ट्रीम को देखते रहें बिकॉज उसके अंदर जो मैं लेवल मार्क करता हूं आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.